नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी देखने वाले हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल स्मारक अतिथि निवास, जो कि Varanasi में है। आप देख सकते हैं यह सरदार वल्लभ भाई पटेल अतिथि निवास का मुख्य द्वार है। यहीं से हम एंट्री कर अंदर चलेंगे। दोस्तों वीडियो पर अंत तक बने रहिए। हम आपको रूम से लेकर किचन, बाथरूम, टॉयलेट तक इस अतिथि निवास का दिखाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे खुलने का समय 5 बजे से है और जो बंद होने का समय है यह रात्रि 11 बजे है। यह मुख्य परिसर है, मेन गेट। यहीं से एंट्री कर हम अंदर चलेंगे। एंट्री करने पर सबसे पहले आपको यहाँ पर कार्यालय मिल जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे कार्यालय है और यहाँ पर आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए गए हैं। आप देख सकते हैं सामने, आप अपने सामान की सुरक्षा स्वयं करें, संस्था के किसी भी सामान को क्षति न पहुंचाएं। आप स्मारक में किसी प्रकार का नशीला पदार्थ लाना, रखना, सेवन करना वर्जित है। दोस्तों जो भी यहाँ पे आए वह अपने सामान की सुरक्षा स्वयं करे और यहाँ पे जो लोग वाहन खड़े करते हैं उसकी भी सुरक्षा वह स्वयं करें और इसके अंदर नशीले पदार्थ तो बिल्कुल आप नहीं ला सकते हैं। आइए हम पहले कार्यालय में चलते हैं और कार्यालय का नज़ारा आपको दिखाते हैं। यह है छोटा सा एक कार्यालय, देख सकते हैं आप। इसमें Banaras के विभिन्न दृश्यों को दर्शाया गया है। सर आपका नाम क्या है?
संजय कुमार पटेल यहाँ के मैनेजर हैं।
आप क्या है सर यहाँ के मैनेजर आप हैं? मतलब यहाँ पे आने के लिए, मतलब जो टूरिस्ट होते हैं यहाँ रुकने का चार्ज भी लगता है?
हाँ, चार्ज नॉर्मली चार्ज है। हाँ, नॉर्मली ये मिनिमम आपका 150 रुपये।
नॉर्मली चार्ज कितना है सर?
हाँ, डबल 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 बेड कमरा है।
150 रुपये। कितने दिन? डबल बेड कमरा है Per day
हाँ, पर डे। हाँ, आने का समय है 12 बजे दिन में, दूसरे दिन चेकआउट है।
जी।
हाँ, कार्ड है, यहाँ सब व्यवस्था है।
इसका
यहाँ जो है ये होम्योपैथ के डॉक्टर भी बैठाए जाते हैं, निःशुल्क सेवा है यात्रियों के लिए।
जी जी डॉक्टर भी बैठाए जाते हैं।
अब हाँ, डॉक्टर भी जो होम्योपैथ के जो है डॉक्टर व्यवस्था है और कैंटीन का भी सुविधा है यात्रियों के लिए।
और यहाँ पे कैंटीन वैंटीन की सुविधा भी है कि नहीं यात्रियों के लिए?
हाँ जी, ये Dharmshala है जो है मिनिमम क्लास के आदमी के लिए जो है बना है जी।
यहाँ Banaras के लोग भी रुकते हैं क्या? जी जी
अब ये जो है भाई जो ऐसे तबके के लोग हैं उनके लिए जो है कम जो है पैसे में जो है उपलब्ध हो जाए कमरे, अपना दर्शन पूजा ये सब करने अपना आते हैं, अपना जाते हैं।
जी। अच्छा
25 अक्टूबर जो पटेल जयंती यहाँ मनाई जाती है, उस अवसर पर तमाम जो है देश जो क्षेत्रीय जो हैं, जो जैसे मेधावी छात्र हैं, जो
जी।
जी जी
खिलाड़ी हैं, जो भी ऐसे क्षेत्र में आगे हैं, उनको लड़कों को लड़कियों को जो है छात्र छात्राओं को बुला करके उनको जो है एक तरह से सम्मानित किया जाता है, प्रशस्ति पत्र दिया जाता है।
जी
और महीने का जो गरीब तबके के लोग हैं, पढ़ने में तेज हैं, जो अच्छे हैं, उनको जो है यहाँ से वजीफा छात्रवृत्ति के तौर पर भी दिया जाता है।
जी।
महीने की स्कॉलरशिप जी हाँ, 500 रुपये महीने की दर से।
स्कॉलरशिप भी दिया जाता है महीने, 500 रुपये महीने मेधावी छात्रों को।
हाँ, ये भी जी मेधावी को ये भी सब किया जाता है जी।
जी।
ये धार्मिक संस्था है, तरह तरह का जो है साल में जो है कार्यक्रम, कभी जो है डॉक्टरों को बुला करके एक जो शिविर लग गया, कहीं आँख का ऑपरेशन है, उनको गरीब वर्ग को बुला करके जो है उनको निःशुल्क जो है पूरा जो है सेवा, ये सब चीज़ होता है साल जी, सारा चीज़ है जी।
यहाँ पे सारी उपलब्ध है।
अब इसका उद्देश्य पैसा कमाना नहीं है।
बहुत बहुत धन्यवाद जी।
हाँ, ये तो दान से बना है, दान वाला काम है। इसका दूसरा शाखा विंध्याचल में भी बन चुका है, जी, मिर्जापुर विंध्याचल धाम के पास में जी बन चुका है।
मिर्जापुर में। जी
आज जो है वही मतलब जो है ऐसे लोग के लिए बना है जो कि निम्न वर्ग के लोग हैं, कम पैसे में जो है उनको कमरा उपलब्ध हो जाए, ऐसे ही लोग के लिए है।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों देख लिए आप, जैसा कि सर ने बताया इस अतिथि निवास के बारे में। वैसे हम आपको रूम से लेके किचन से लेके टॉयलेट बाथरूम तक इस अतिथि निवास का हम दिखाएंगे और हमारे वीडियो पर बिना स्किप किए लास्ट तक बने रहिए। अभी फ़िलहाल में ये एक छोटा सा कार्यालय है, आप देख सकते हैं। हम आपको अंदर लेके चलेंगे। सबसे पहले आप सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का एक प्रतिमा है, उसे हम दिखाएंगे। उसके बाद आपको सीधे कमरे में लेके चलेंगे। उसके बाद किचन, टॉयलेट, बाथरूम सब आपको दिखाएंगे। सबसे पहले सामने आपको सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की प्रतिमा दिखेगी। आप देख सकते हैं हमारे वीडियो के माध्यम से सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की यहाँ पे प्रतिमा लगाई गई है और चारों तरफ देख सकते हैं आप सारे रूम हैं और 2 फ्लोर है यहाँ पे। जैसा कि सर ने आपको पहले ही बता दिया कि यहाँ पे आपको सारी समुचित व्यवस्था मिलेगी, चाहे वह रहने का हो चाहे खाने का हो, यहाँ पे आपको सभी व्यवस्थाएं मिल जाएंगी। जो भी बाहर से लोग आते हैं यहाँ आके रुक सकते हैं। मात्र चार्ज केवल 150 रुपये है, जैसा कि आपको सर ने पहले ही बता दिया। आइए हम आपको अंदर लेके चलते हैं और रूम का नज़ारा भी दिखाते हैं कि यहाँ का जो रूम है वह कैसा है, क्या लोगों के रुकने के लिए यह रूम सही होगा या नहीं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चारों तरफ आपको रूम दिखेंगे और ऊपर भी है।
2 फ्लोर तक इसे बनाया गया है। आइए हम अंदर लेके चलते हैं। अंदर एंट्री करने के बाद ही आपको यहाँ पे मुंह धुलने के लिए यहाँ पे आपको ब्रेसिंग मिल जाएंगे और साथ में यहाँ पे देख सकते हैं शीशे भी लगाए गए हैं। तो आइए हम सीधे चलते हैं रूम की ओर और, आपको रूम दिखाते हैं। और यहाँ का अवलोकन आप कर लीजिए, कितना बड़ा यह अतिथि निवास है और सामने सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की प्रतिमा भी विराजमान है। देख सकते हैं यहाँ पे स्वच्छता का संदेश भी दिया गया है, स्वच्छता पर ध्यान दें, कूड़ेदान का प्रयोग करें। और इसका दूसरा शाखा मिर्ज़ापुर में भी है। और आइए हम अंदर लेके चलते हैं। देख सकते हैं ये एक छोटा सा रूम है, ऊपर फैन भी लगा है। भैया कुछ बताइए इस रूम के बारे में। ये
इसका 2 बेड का कमरा है, लैट्रिन बाथरूम कॉमन है, बगल में बाथरूम है।
अच्छा,
इसका 200 रुपये चार्ज है 2 लोगों का।
200 रुपये चार्ज है, 2 लोगों का 200 रुपये चार्ज है। और कितना ये मतलब क्या अकेले रहे चाहे दो रहे 200 रुपये चार्ज लगेगा।
अकेले रहे तो बड़े रहे। हाँ
और इसके अलावा क्या था, एक टॉयलेट
हाँ, इधर इधर बगल में,
लैट्रिन बाथरूम अटैच, 2 बेड का कमरा 350 का है।
350 का है, बगल में दिखा दीजिए,
ये बगल में, इधर ये साइड।
ये 350 का है।
हाँ,
कितने दिन रह लेंगे भैया? सर एक दिन का
आज कभी भी आइए, सुबह शाम कल 12 बजे तक चेकआउट है।
जी। अच्छा, चेकआउट 12 बजे तक है, उसके बाद खाली करवा देना है इसको।
हाँ हाँ, अगर रहना है आपको फिर पैसा फिर चार्ज लगेगा अपना।
हाँ, फिर चार्ज लगेगा। आइए हम आपको टॉयलेट बाथरूम में दिखाते हैं। इसी में ज्वाइंट है, देख सकते हैं ये टॉयलेट, और इसे में लोग नहा भी लेते हैं, इसी में ज्वाइंट है। आप इसका भी एक बार अवलोकन कर लीजिए। और इधर रूम है, 350 रुपये चार्ज है। यदि एक व्यक्ति भी रहेगा तो भी 350 रुपये लगेगा, अगर वह सिंगल भी रहे, अरे डबल भी रहे तो भी 350 रुपये चार्ज है। और भी है इसके ऊपर भी, यहाँ पे लगभग टोटल कितना कमरा है?
सबसे 62,
62 कमरा है। हमेशा बुक रहता है,
आप 70% बुक रहता है।
70% तक यहाँ पे बुक रहता है, 30% खाली रहता है यहाँ पे। तो भैया ने बताया है कि यहाँ पे 70% तक कमरा जो है वह बुक रहता है, वह 30% तक लगभग बचा रहता है। और ऊपर भी आप देख सकते हैं कई सारे रूम हैं। आइए हम दूसरे फ्लोर पे चलते हैं और दूसरे फ्लोर का भी नज़ारा आपको दिखाते हैं। भैया हमारे साथ लगातार हैं, वह जानकारी दे रहे हैं। आप देख सकते हैं हम दूसरे फ्लोर पे भी पहुंच चुके हैं और यहाँ से भी आप नज़ारा नीचे का देख सकते हैं। सेकंड फ्लोर का अभी रूम बंद है फ़िलहाल में, खिड़की में से हम आपको दिखा देते हैं कि रूम कैसा है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे कूलर भी रखा है, आइए हम उस कमरे वाला दिखाते हैं आपको। आप देख सकते हैं आपकी सुरक्षा के लिए यहाँ पे CCTV कैमरे भी लगाए गए हैं ताकि कुछ होने पर CCTV कैमरे की निगरानी से देखा जा सके। और यहाँ पे कूड़े रखने के लिए कूड़ेदान का भी प्रयोग किया जा रहा है। और ये देख सकते हैं रूम काफ़ी अच्छा है और बैठने के लिए एक लकड़ी की चेयर भी दी जा रही है यहाँ पे। यहाँ पे भी इसका कितना चार्ज है?
450 4 लोगों के लिए।
450 रुपये 4 लोगों के लिए। तो दोस्तों आपने देखा यहाँ का नज़ारा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि Varanasi में आने वाले लोग यहाँ पर आके सुरक्षित रुक सके और Varanasi में अच्छे से घूम सकें। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि इसके अंदर एक कैंटीन भी है। आप देख सकते हैं सीओ कैंटीन, शुद्ध शाकाहारी घर की तरह भोजनालय यहाँ पे है। आपको प्रति थाली 50 रुपये में मिल जाएगी। आइए हम बाबा से बात करते हैं और इस कैंटीन के बारे में आपको जानकारी दिलाते हैं। तो बाबा आप बताइए क्या क्या यहाँ पे लोगों को खाने के लिए दिया जाता है?
सबको प्रणाम। यह है कि चावल, दाल, रोटी, सब्जी, सलाद, अचार और शुद्ध घर की तरह भोजन मिलता है।
जी जी जी।
और यहाँ पानी की बोतल उपलब्ध है, नाश्ता वगैरह सब यहाँ पर मिलता है आर्डर देने पर।
ऑर्डर देने पर।
हाँ हाँ, आर्डर देने पर सब हर चीज़ यहाँ व्यवस्था आपको मिल जाएगी।
अच्छा,
छकैया
यहाँ पे लेडीज़ लोग खाना बनाती हैं?
जी, लेडीज लोग बनाते
अच्छा, लेडीज़ बनाती हैं। नॉनवेज भी यहाँ पे मिलता है या नॉनवेज नहीं, बस शुद्ध शाकाहारी ये सब्जी पर,
नहीं, यहाँ नहीं, नहीं, शुद्ध शुद्ध शाकाहारी। पनीर, मशरूम की, मटर पनीर की।
बस नॉनवेज को छोड़ के बाकी सब चीज़ यहाँ पे मिलता है।
हाँ हाँ, सब चीज़ यहाँ उपलब्ध है, आर्डर देंगे सब बन जाएगा जी।
तो सब बन जाएगा। तो सबका दाम तो अलग अलग होगा ना?
हाँ हाँ, उसका दाम अलग अलग है।
और ये 50 रुपये किस चीज़ का है?
ये तो सादा थाली है, चावल दाल।
सादा थाली यानी दाल चावल रोटी सब्जी अचार सलाद।
हाँ, दो प्रकार की सब्जी है, अरहर की दाल है और चावल है, अचार है और सलाद है, इतना सामान है।
जी हाँ, बस यहीं पे लोग खाते हैं या मतलब रूम में ले जाके खाते हैं अपने?
नहीं, रूम में अलाउ नहीं है।
रूम में लाओ नहीं, यहीं पे लोग बैठ के खा लेते हैं यहीं पे।
हाँ, यही पर खा लीजिए।
देख सकते हैं इसके अंदर एक हॉल भी है, काफ़ी सारे पंखे लगाए गए हैं, लाइट भी यहाँ पे लगी है। दोस्तों यहाँ पे मैरिज के लिए भी लोग बुक कर लेते हैं, फंक्शन के लिए भी बुक कर लेते हैं इसे। और इसका एक दिन का चार्ज लगभग 4000 रुपये है। और इधर देख सकते हैं काफ़ी सारे खिड़कियाँ हैं और सामने सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की वहाँ पर भी एक फ़ोटो लगाई गई है। आइए हम आपको दिखाते हैं इधर से पास चल के।
आप देख सकते हैं ये हॉल का नज़ारा। और इधर से आइए खिड़की के बाहर का हम दृश्य आपको दिखाते हैं। इधर आप देख सकते हैं खिड़की के बाहर का नज़ारा। हॉल से आप देख सकते हैं काफ़ी सारे पौधे यहाँ पे लगे हैं और ये मकान है, इधर का नज़ारा आप देख सकते हैं। और ये है एक बड़ा सा हॉल जिसमें लोग मैरिज के लिए भी बुक कर लेते हैं और यहाँ पे फंक्शन के लिए भी बुक कर लेते हैं। पर फ़िलहाल में लॉकडाउन के बाद से ही यहाँ पे अभी बुकिंग नहीं हुई है।